परिचाए जब त्रिभुज की उचाई न दी गई हो, तो इस सूत्र का प्रयोग हम त्रिभुज का क्षेत्र फल ज्याद करने के लिए करते हैं। आओ इस अध्याय में हिरोन के सूत्र के बारे में विस्तार से चर्चा करें। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। इस सूत्र का प्रयोग त्रिभुज की तीनों भुजाओं की लंबाई का प्रयोग करते हुए त्रिभुज का क्षेत्रफल ग्यात करने के लिए कर सकते हैं। त्रिभुज का क्षेत्रफल ग्यात करने के लिए दिये गए हिरोन के सूत्र को हीरो का सूत्र भी कहा जाता है। सूत्र हमें क्षेतरफल ग्याद करने के लिए आधार और मुचाई के प्रयोग से क्षेतरफल ग्याद करने वाले सूत्र पर विश्वास करने की आविशक्ता नहीं है. यहाँ आकृती सामाने सूत्र को व्यक्ति करती है, जिसमें S तिर्भुज का अर्ध परिमाप है हमें सिर्फ दो चरणों की प्रक्रिया का प्रेयोग करना है चरण एक S बराबर A जमा B जमा C बटे दो का प्रेयोग करके S यानि तिर्भुज के परिमाप का आधा उसकी करना करना और चरण दो उसके पश्चात A बराबर वर्गमूल S गुणा S घटा A गुणा S घटा B गुणा S घटा C का प्रेयोग करके शेत्रफल ग्याद करना जहां A, B और C तिर्भुज की भुजाएं है उधारण आईए अब कुछ हल उधारणों को देखें यदि A, B बराबर 3 B, C पराबर 2, C, A पराबर 4 भुजाएं हो तो हिरोन के सुत्र से तिर्भुज A, B, C का क्षित्रफल ग्याद कीजे हल हम चरण बद्ध रूप से क्षित्रफल ग्याद करेंगे चरण 1 अर्द परिमाप की करना कीजे जोकि S पराबर A जमा B जमा C बटे 2 के पराबर है भुजाओं का मान रखने पर हमें 3 जमा 2 जमा 4 बटे 2 पराब्त होता है इसको हल करने से हमें S पराबर 4.5 पराब्त होता है चरण 2 S का मान A बराबर वर्कमूल S गुणा S घटा A गुणा S घटा B गुणा S घटा C सूत्र में रखने पर हमें A बराबर वर्कमूल 8.4 375 जो की लगभग पराबर है 2.9 के पराब्त होता है एक तिर्भुच दिया हुआ है जिसका क्षिद्रफल 8.9 चार वर्क इकाई है परिमाप 16 और भुजाओं की लंबाई A B बराबर 3 और C A बराबर 7 है तो भुजा B C की लंबाई कितनी होगी हल चरण 1 अर्ध परिमाप S की करना कीजिए S पराबर परिमाप बटे दो यहां परिमाप 16 दिया है इसलिए ये S पराबर है 16 बटे दो यानि 8 के चरण 2 ग्यात मानक मान को इस सूत्र में रखे च्योंकि B C का मान अग्यात है इसलिए मान लिजिए कि भुजा B C की लंबाई X है अथा मान रखने पर हमें निम्न समीकरण प्राब्त होगा अब दोनों पक्षों का वर्ग करके X के लिए हल करिए समीकरण को हल करने पर हमें X लगभग 6.00 प्राब्त होगा चत्रभुज का क्षित्रफल ग्यात करने में हिरोन के सूत्र का अनुप्रयोग यदि उनकी सभी भुजाओं की माप दी हुई हो तो हिरोन के सूत्र का प्रयोग चत्रभुजों का क्षित्रफल ग्यात करने में भी किया जाता है इसके लिए हम चत्रभुज को दो तिर्भुजों में विभाजित करते हैं और फिर इसका क्षित्रफल ग्याद करते हैं आईए कुछ उधारण देखें यदि उन दोनों तिर्भुजों में से एक तिर्भुज समकोन तिर्भुज है तो पाइतागोरस के नियम के प्रयोग से उसका विकर्ण ग्याद किया जा सकता है आईए कुछ उधारण देखें चत्रफुज A, B, C, D का क्षित्रफल ग्याद कीजिए जिसमें A, B बराबर 7 cm B, C बराबर 6 cm C, D बराबर 12 cm D, A बराबर 15 cm और A, C बराबर 9 cm है इस चत्रफुज को देखो इसका क्षित्रफल ग्याद करने के लिए हम इसे दो भागों में विभाजित करते हैं आईए अब एक एक कर इन तिर्फुजों का क्षित्रफल ग्याद करें तिर्फुज A, B, C के लिए S बराबर A जमा B जमा C बटे 2 बराबर 6 जमा 7 जमा 9 बटे 2 बराबर 22 बटे 2 बराबर 11 cm अब हिरोन के सुत्र से जोकी चत्रफल बराबर वर्ग मूल S, गुणा S, घटा A, गुणा S, घटा B, गुणा S, घटा C है. सूत्र में मान रख कर गणना करने पर हमें तिर्भुज ABC का क्षित्रफल 20.98 वर्ग सेंटिमीटर प्राप्त होता है. अब तिर्भुज ACD के लिए भी उप्रोक्त सूत्र अपनाते हुए, पहले तो हम 18 सेंटिमीटर प्राप्त करेंगे. और फिर सूत्र में मान रख कर गणना करके तिर्भुज ACD का क्षित्रफल 54 वर्ग सेंटिमीटर प्राप्त करेंगे. अता है चत्रभुज ABCD का क्षित्रफल बराबर होगा, तिर्भुज ABCD का क्षित्रफल जमा तिर्भुज ACD के क्षित्रफल के, अर्थाथ 20.98 जमा 54. इसलिए चत्रभुज ABCD का क्षित्रफल हुआ 74.98 वर्ग सेंटिमीटर प्राप्त करेंगे. क्या आप जानते हैं? दिर्भुच की तीनों भुजाओं के पदों में उसके क्षेत्रफल का प्रसिद सूत्र प्रतिपादित किया है। सारांश आए हमने जो कुछ सीका है उसे संक्षेप में तोहराएं। हिरोन के सूत्र द्वारा एक तिर्भुच के क्षेत्रफल जिसकी भुजाएं A, B और C हों। उसकी गणना इस प्रकार की जाती है। हिरोन के सूत्र का प्रयोग किसी अन्यमित चत्रफुच के क्षेत्रफल की गणना में किया जा सकता है, यदि उसकी सभी भुजाएं दी हुई हूँ। इसके लिए हम चत्रभुज को दो त्रिभुजों में परिवर्थित करते हैं और फिर हिरोन के सूत्र का प्रयोग करते हैं